असलाम अलेकम, वेलकम बेक तो मैं चैनल विच इज आईटिविक सोन्या राजपुर्ण जैसे कि आपको आइडिया होगा कि AdSense में डे बर डे चेंज आता रहता है यानि AdSense के इंटरफेस में बहुत जल चेंज आता रहता है तो आज की वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप आज कल AdSense के अकाउंट को खुद किस तरह से पर्मेनेंटली डिलीट कर सकते हैं पर्मेनेंटली डिलीट करने का बेनिफिट आपको यह होगा कि जिस नाम पर आपने AdSense अकाउंट बनाया होगा उस नाम पर आप AdSense अकाउंट दुबारा बनाकर किसी दूसरे YouTube चैनल से लिंक कर सकेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो सबसे पहले आप Google AdSense की वेबसाइट पर आ जाये और उस E-mail ID से यहां पर लॉग इन हो जाएं जिस E-mail ID के उपर आपका Already AdSense का अकाउंट बना हुआ था और आप उसे डिलीट करना चाहते हैं तो यहां से मैं Sign In के बटन को प्रेस कर रहीं और यहां से मैं अपना E-mail ID को चूज कर लेती हूँ Otherwise आप यहां पर Use an Other Account को क्लिक कीजिए और यहां पर अपना E-mail ID एंटर कर लीजिए जब आपका AdSense ओपन हो जाए तो Left Side पे आपको Second Last Option शो हो रही है अकाउंट की आपने इसको क्लिक कर के ओपन कर लेना है यहां पर आप देख सकते हैं कि Account Status ओपन लिखा हुआ है बड़ उसके बावजूद मैं इसको Permanently Delete करना चाहती हूँ तो उसके लिए मुझे यहां पर Bottom में Close Account की Option को क्लिक करना है और यहां पर आगया है कि Close Your AdSense Account A few things you need to know before you close your AdSense account और वो क्या हैं? फ्रहाँ हम ड्रैग्डाउन कर लेते हैं कि जनाब Your YouTube Account It looks like you have a YouTube Account continuing to close your AdSense Account means you will stop earning money on your YouTube Channel ठीक है तो यहां पर मैं चेक्मार्क लगारी है तो next option है Getting Paid तो यहां पर लिखा हुए Your Account don't meet the minimum payment threshold to receive your final payment from AdSense this means when you close your account you won't be paid your remaining earning ठीक है तो I accept को मैं चेक मार्क लगा देती हूं अगर आपके AdSense account में कोई earning होगी तो आपके बैंक में ट्रांसफर करती जाएगी वो जितनी भी होगी तो अगर बिलकुल भी नहीं है तो obviously आपको बैंक में क्या ट्रांसफर होगी तो इसलिए यहाँ पे मैंने चेक मार्क लगा दिया तो next है जी before you leave you can export your performance report before closing your account अगर आपको performance report को export करना है तो आप यहाँ पे click करेंगे तो आप performance report को export कर पाएंगे next है जी we are sorry to see you again और यहाँ पे आपने select reason को click करना है choose करने है अपनी reason कि किस reason के तहद आप अपने account को close कर रहे है और यहाँ पे कुछ options भी दी गई है website has closed down, insufficient earnings, poor ad filtering, poor ad targeting या others तो यहाँ से मैं others की option को click कर रहे हूँ और उसके बाद यहाँ पे check mark लगाना है जिसके आगे लिखावा है I have read and understood the ad sense terms and conditions ठीक है तो उसके बाद यहाँ से close my account को click कर देना है यहाँ पे message आगे है thanks for using adsense, you have successfully closed your account तो अब इसके बाद इस page को refresh करके देखते हैं कि अब यह website हमारे लिए open होती है या नहीं तो मैं यहाँ से refresh कर रहीं तो जब मैंने refresh किया तो यहाँ पे आ गया your google adsense account is closed और नीचे है कि अगर आप इसको reactivate करना चाहते हैं तो यहाँ से reactivate account के button को press कर लें तो आपका account reactivate हो जाएगा खेर मुझे यहाँ से permanently delete करना था तो मैं reactivate account के button को click नहीं करूँ उसके साथ ही यहाँ से मैं gmail open करके देखती हूँ कि आया कि मुझे gmail की ओपर भी कोई email receive हुई है या नहीं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि gmail की ओपर मुझे एक email आगी है जिसमें बताया गया है कि जनाब आपका जो adsense का account है वो cancelled हो गया है जो कि यह लिखा हुआ है that's mean कि जैसे मैंने वहां से account को close करने के लिए apply किया था तो quickly यहाँ पर मुझे email receive हो गई तो बस यह थी मारी आज की वीडियो I hope के वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर दें और अगर चैनल पर नहीं हुआ तो चैनल को subscribe भी कर दे तो ठीक है मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो में जब तक के लिए अलाहाफिज स्टे ट्यून